नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel agriculture chaupal पर। वैसे तो करौंदे को बहुत ज़्यादा देखभाल या खाद या उर्वरक तत्वों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन हाँ, अगर हम किसी भी फसल को उसके समय पर खाद या उर्वरक उपलब्ध कराते हैं तो निश्चित तौर पर जो हमारी फसल का उत्पादन होता है वह हमें अधिकतम और बढ़कर ही मिलता है, जो हमारे लिए सदैव ही फ़ायदेमंद होता है। तो आज हम बात करेंगे कि करौंदे में अभी इस समय हम ऐसा क्या उर्वरक दें या ऐसे कुछ कौन से काम करें जिससे कि समय आने पर करौंदे की फसल में हमें अधिक उत्पादन मिले और अच्छा उत्पादन मिले। तो आज हम इसी विषय पर इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं। साथियों, सर्वप्रथम आपको काम ये करना है कि अगर आपने अपनी बागवानी लगा रखी है करौंदे की या आपने बाड़ के रूप में करौंदे को लगा रखा है, तो जहाँ भी जिस खेत पर भी लगा रखा है तो आपकी जो करौंदे में सूखी लकड़ियाँ हों या कुछ टहनियाँ उसकी हों जो सूख चुकी हों, उनको आप पौधे से इस समय इस तरह से काट कर हटा दें। उसमें जो भी अनावश्यक आपको लगता है उसको आप नीचे से निकाल दें और ऊपर से भी थोड़ी बहुत हल्की फुल्की प्रूनिंग कर दें, क्योंकि अब जो आ रहा है बसंत का मौसम आ रहा है, अब पतझड़ भी होने वाला है। साथ ही साथ जो नई कौपल होंगी, जो नए कलंगे होंगे, वो पौधों से निकलना शुरू होंगे और जिन पर आपको अच्छा और बेहतर उत्पादन मिलेगा वही उन पर बहुत अच्छा फल आएगा और आगे भी वो अच्छे से पौधे के ऊपर वृद्धि करेंगे। तो इस तरह से आप जो भी आपकी अनावश्यक टहनियाँ हों उससे उसको पौधे के ऊपर इस तरह से काट कर हटा दें। आप अपने करौंदे के पौधे से इस तरह के झाड़ झंखाड़ या जो सूखी टहनियाँ हैं एकदम से निकाल दें और पौधे को थोड़ा सा एकदम साफ रखें, जिससे कि पौधे को अच्छे से हवा का आवागमन पौधे के बाहर अंदर बाहर हो सके। साथ ही साथ इसके आसपास की जो भूमि है, जो ज़मीन है, उसके नीचे इसके जो पत्ते गिर जाते हैं उनको आप फेंकें नहीं। जड़ से करीब करीब दो फीट के एरिए में थोड़ा हल्का सा उन पत्तों को साइड में कर लें, उसकी साफ़ सफाई कर दें हर पौधे के पास में। इस तरह से करीब करीब दो दो फीट के आसपास घेरे में आप इन पत्तों को साइड में हटा दें और उसके बाद में अपने पौधे की आसपास जो डेढ़ दो फीट का एरिया जो मैं बता रहा हूँ उसमें अच्छे से आठ से दस इंच गहरी खूब बढ़िया गुड़ाई कर लें और मिट्टी को अच्छे से तोड़कर उसको अच्छे से भुरभुरा बना दें।
जड़ के आस पास में थोड़ा दो चार पाँच इंच छोड़ के आप डेढ़ दो फीट तक उसको अच्छे से इस तरह से उस मिट्टी को गुड़ाई करने के बाद आठ दस इंच गहराई में उसको खाली कर लें। और आपको ये मिट्टी कहीं फेंकनी नहीं है, ना ही जो आपने पहले पत्ते हटाए थे वो आपको फेंकने हैं, क्योंकि इस मिट्टी और इन पत्तों में भी बहुत ज़्यादा उर्वरक क्षमता है, बहुत ज़्यादा उर्वरता है, क्योंकि यह पत्ती धीरे धीरे सड़कर खाद ही बनती है। उसके बाद आपको इस तरह से करीब दस किलोग्राम गोबर की सड़ी हुई खाद लेनी है। और इस खाद में प्रति पौधा आपको ये दस किलो खाद लेने के बाद प्रति पौधा आपको करीब करीब बीस से पच्चीस ग्राम आप इसमें यूरिया या नाइट्रोजन का जो भी स्रोत हो आपके पास वो मिलाएँ। इसके साथ ही साथ पंद्रह से बीस ग्राम फास्फोरस मिलाएँ और पच्चीस से तीस ग्राम पोटास मिलाएँ। और इसको आप पौधे के आसपास इस तरह से जो हमने गड्ढा किया है उसमें डाल दें। ध्यान रहे कि आपको ये पौधे के ज़्यादा जड़ों के एकदम से पास न रखे, जो आपने दो फीट का गड्ढा किया है, दो फीट का जो हिस्सा लिया है उसमें आप डाल दें। पूरी खाद डालने के बाद में इसको आप जो आपने पहले जो पत्तियाँ हटाई थी उन पत्तियों से इस खाद को धीरे धीरे कवर कर दें। बड़ी आसानी से आप ये दस किलो खाद आपके प्रति पौधे के लिए आपको दस किलोग्राम खाद, बीस से पच्चीस ग्राम यूरिया और पंद्रह से बीस ग्राम फास्फोरस और पच्चीस ग्राम पोटास का यह मिश्रण बना के आप इस तरह से पौधे के चारों तरफ डाल दें। और उसके बाद में आपने जो पहले पत्तियाँ हटाई थी उस पत्तियों से इस पौधे को, खाद को आप कवर कर दें। अच्छे से इस खाद को कवर कर दें। और उसके बाद में आपके पास जो मिट्टी थी जो आपने निकाली थी उस मिट्टी को इसके ऊपर से अच्छे से दबा दें। इस खाद को, जो पत्ते और आपने जो gobar khad ली है उसको सही से मिट्टी के मिट्टी को उसके ऊपर खाद के ऊपर डालकर उस मिट्टी को आप दबा दें। इतना करने के बाद में आपको हल्का हल्का इस तरह से दबा दें। इतना करने के बाद में आपको ध्यान रखना है कि अगर आपकी जो पौधे हैं उनमें पानी देने के लिए अगर नालियाँ हैं तो नालियों के द्वारा, अगर आपने स्प्रिंकलर या अन्य कोई साधन लगा रखा है तो उसके द्वारा आप इस पर पानी का अच्छे से छिड़काव करें, जिससे कि इसके अंदर जो नीचे खाद है, दवाई है जो हमने, उसमें पर्याप्त मात्रा में नमी रहे, जिससे कि उसमें जो जीवांश में है वह मरे नहीं, वह अपना नमी प्राप्त करके बेहतर कार्य करते रहें और हमारे पौधे को अच्छे से पोषण देते रहें। यह कार्य आप अभी इस समय फरवरी में कर सकते हैं और उसके बाद में आप जब अप्रैल में फूल आए और मई में जब फल बनना शुरू हो तो अप्रैल के लास्ट वीक और मई के फर्स्ट वीक में भी इसी तरह से इतनी ही मात्रा में एक बार फिर से पौधे को अपने को खाद दे सकते हैं। अगर आप एक बार भी इस पौधे को खाद देते हैं तो निश्चित तौर पर आपको इस सीज़न में अपने पौधे से पहले की अपेक्षा बढ़ा हुआ उत्पादन मिलेगा, फल का साइज़ अच्छा होगा और जो फूल है वो भी ज़्यादा रुकेगा, जिससे कि आपको बेहतर आर्थिक मुनाफा होगा। साथियों, मिलते हैं फिर से किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।